सोशल मीडिया पर जैन समाच के सबसे ही लोग का प्रिया जैने नियूस चैनल आप सभी को सुबह 8 वजे आज कुछ ऐसी बात करेंगे दातों तले मुली दबाएंगे आग इस पंचम काल में अब की बात करते हैं क्या आज भी वर्तवान काल में मंदरों की घंटिया बसती ही हो क्या ऐसा हो सकता है कि कहीं पर अंदर भोरा हो वहां से कहीं ऐसा तीश है प्रतिमा जरी महां पर दवी पड़ी हो जिससे एक आदमी लेकर आज जिस पर दो रुपे नहीं थे आज वो लख पती लख पती बन गया आज की बात कर रहे हैं कि आज भी वैसे ऐसी चमतकारी परतिमा है कि जहां पर कोई प्रक्रमा एक सो आट लगाता है तो उसकी मनौत पूरी हो जाती है वर्तमान की बात कर रहे हैं और आज बात कर रहे हैं आज गौालियर के पास बस सोले किलोमेटर दूर पर कुलैथ गाओं की यहां पर सौंक नदी बास बहती है बात कर रहे हैं आज से हम 2009 की समय लिए जे फरवरी के आखिर के महीने की वहां पर देखा कि एक गाओं के अंदर उस गाओं से नदी में बहते बहती एक खंबा आगे है जिसमें आगे कुछ मूरती असी थी तो सैनिक वहां पर केम्प लगा हुआ था तो सैनिक और सोचा इसको लेकि हम ले जाते हैं टॉली में साहब से फोन किया उनका हाँ टॉली में ले आओ कहते हैं पहली टॉली फेल हो गई है दूसरी हो गई तीसरी हो गई उन्हें साहब को फोन के ओपर के अपनों को भई हमसे टॉली में नहीं आ रही है प्रतिमा आगे बढ़ती ही नहीं है पता है उसने क्या जवाब दिया आप वो सुनाते हैं जो इस समय महां के अध्यक्ष है मुरैने में रहते हैं जवाहर लाल जैजी उन्हीं से बताते हैं जो उस समय मुरैने में मंत्री थे जो सुनते हैं उनसे, हमारी बात पर नहीं, उनकी बात विश्वास करिए, जो देखते हैं बोलते हैं, सुनिए दरा मैं अपने अध्यारी को पूछा, कि साथ ये जहन पितमाजी है, यहां से अक्डा नहीं चा रही है, ऐसी इस्तिती बन चुकी है, तो लोगों ने खा कि भईया, वो जहन दरा की पितमाजी अटूट सिद्धा वाली होती है, उनको टेच मत करो, आप तो होई छोल करके चले सायत, गाओं वरों ने बताई किसने तुमारी ऐसी प्रतिमाँ पढ़िया, उसकी हालत क्या हो रही है, वह जाते हैं, उस नदी के नारे सचमुछ विश्वास होती है, तब गाओं में एक बात होती थी, आपको बता दे, गाओं वाले खंडित प्रतिमाँ गाओं के अंदर आज भी कई गाओं में ऐसा है, ये खंडित प्रतिमाँ नहीं आश्यूब हो जाएगा, हमारे यहां पता नहीं, बग्दी कहां से कहां जाती है, चलो, ये बहत है, उनने फोटो खीची, और पहुच गए में पास में विराजमन थे, मदोद गाओं के अंदर सुरतन सागर ज अचारी सुरत दोनों का चत्रमास भूआ था, बस वही सुरतनागर जी मिलते हैं, फोटो दिखाते हैं, ऐसा है महारा जी, ऐसी बात हुई थी, वो कहते हैं, अभी तो मैं शिप्पुरी जाओंगा, तब रास्ते में देखूंगा, वेक्तित करते हैं, करते हैं, दिन आ जात अचारी सुरत करते हैं, फोन को जाता है, थोड़ा ध्यान लाएक कहते हैं, नहीं, यहां पर एक यह परतिमा नहीं है, ऐसी अनेक परतिमा हैं, महज पचास मीटर के दूरी में, कुछ नदी में मिल जाएंगी, उनको भी खोज लो, कहां पैठे हुए थे और कहां से वह बता आदे नहीं है, महां को दा अंधर घंगे तो, कहते हैं, हाँ कुछ पत्धर सा पढा Ведь, उसके नाग कान से लगते हैं, गाहँ से रसी मंगाई, कुछ क्रेंसी मंगाई, और फिर उसको निकालने की कोशिच की, सुनेंगे बधरां हुए, हमसे क्या सुनेंगे, उनसे सुनेएं सुनते जवार्ट फिर उन लोगों को नजी में कुदाया और उंसे का वे इन रस्यों में तरले तो आप प्रितमाजी को खाड़ा की तो वो चतर मखी बिम जो वाँ पड़ा हुआ था किनारे पर देखा अच्छा फिर हमको और सास हुआ तो अब अधर सुन मशीर मंगाई गौ रसे गौदू करकर उस द Terrimana पार निकाला तो उस पितमाजी में सब चतर मखी तो अता एक पितमाजी बोसे मतलऴ सांगोपां अच्हा थी वह जी और जी घ्या और सीन परग्णि उस में अंग तोंट थे बढ़ Met partnerships उनकरन यवारillap को अगहा की ए उसमें मुन खंड़त उस मे का यह जो म हुआर만 कर अग्रांग इन 25 काया उसके अपने कारी तो फिर मोई खुड़ा की बहुत कि इता है तो चार्व पृत्माजी में ऑंगो पांग मुलंकी कषुड़ थे और अभाण करिवाद गलगाई अब इत्साथ कि आ अप ऊच्छा अब इक कि पर सिप्रुमाजी आप बिस्तास नहीं करेंगे दो दो लड़कों ने वो बिमो उठा करके जो उससे भी एते टॉली से उस बिग्डो को दो आदमी वहां से उठा करके टॉली में रखवा दिया और दोनों ने ये बिमो रखवा लिया तीनों बिमो को हमने रख लिया अब चुक्कि ये बात जो आज की तरह सेली तो हमको ऐसा लगा कि ऐसा नहीं हो कि गवर्मेंट की तरफ से कुछ लोग आए उठा कर ले जाए तो हम जल्दी से जल्दी बड़े मंदिल्जी में उन पर लेने गए तो बोच्चू की दरवाजा छोटा था बिमो बड़े से तो साइड की दिवाल आजवान करवा दिये चौग में जी हां 9 मार्स को 2009 को यह कटना हुई और 10 मार्स अगरे जिन था जनम तब कल्याणक आदीनात भगवान जी का जब एक खबर मिली तो आचारीशी ने उन्होंने तब मुनी थे उन्होंने उसमें चारों तरफ यह खबर बिजवा दी कि ऐसी प्रतिमाने के लिए सेंकड़ों लोग आने लगें कोगि बहुत गंदियों कोई थी कीचन में थी इस तरह मिट्टी में थी तो उसके कह दिया कल्चा भी जिसका होगा जिस सफ़ाई हो जाए वैसे ऐसे पूजने नहीं हो पाती है यह खबर मिलते ही सेंकड़ों लोग आने लगें वहाँ पर उनको दिखनी है आदम खद की प्रतिमा है थी और एक का वजन पांसो किलो था अचंबा कर सकते हैं कि तीन वाला को उसको फूल की तोड़ सकते हैं पुरानी बात नहीं कर रहे हैं वर्तमान की बात कर रहे हैं ऐसी प्रतिमान जो ट्रॉली में स्तनिकिन न एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार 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 चौँगी बता है जो यहां पर मिली हैं जो मंदिर में विराजमानी के दरश्य भी देख रहे हैं उन्होंने बता है कि इसका नाम भी रखा गया आदीनात इसलिए उस दिन जनम तब करने आडगता और फिर वहाँ पर क्या कि मैं पाप का बागी बनूँगा जोगी कुछ है क्या तो पूंकि यंको नाम ते जा जा दूंगा तो वह अग्छिन शबलोगा उनको कर लिया तो उसके सारे संकट दूर हो जाए तो गौंफियों लोग काफी आने लगे जह समाची भी लोग तो जाने लगे और मतलब महिना दो मीना तक इस तरीके को वहाँ कारेकर चला आती मानती होती रही और लोग जिनको कुछ बन में जिग्या चाहिं थी या जिनकी इच्छा है थी वो पूर्टी भी वहाँ वही आता लोगों कहना है और जिसकी दाड़ी मूझ सी फुंकार रहा था जिसे कहीं रोक रहा था तुरन संपर किया गुरुवर आचारीशी सोभाग जैसा अगर जिसे तो उन्होंने क्या कहा यह ऐसा वैसा नाग नहीं है जिसकी दाड़ी मूझ सफेद बता रहे हो और पिलंगा यह इच्छा दारी है कोई भी कोप कर सकता है इसको छिडाना मत हमारी बात पर विश्वास करेंगे नहीं जिसने देखा था वहा था उसकी बात पर विश्वास करना होगा हाथ कंगन को आर्ट सी क्या और पढ़ लेखे को फार सी क्या सुनिये जा.. तो खुद महाराजी वहां अंदर गए मौरे के अंदर तो जैसे हम लोग उपर से नीचे उतरे तो उतरते ही एक आले में पीला नाग सफेद बाल से उपर मतलब वो उसमें बैठा हुआ तो थोगा बह लगा, महाराजी बाहर आये महाराजी ने फोन कराया हम लोगों से महारा बड़े महाराजी के लिए उन्होंने का कि भाई उस नाग से मत बोलना वो इच्छा दारी नाग है आप लोग छोड़ खान बिलकुल मत कर जाना नहीं तो तुमको कोई भी दोगटना गड़ सकती है उसकी तरफ देखो भी मत कुछ भी मत करो बैठा बैठा रहने दना उससे मतलब कोई छोड़ी साल मत करना अच्छा देखा था और डाली बाल से महाराजी ने भी देखा था तुकि मैं तो नहीं गया था जो भाई गए तो नहीं पताया डाली बूचे सक्षी उसके तो महाराजी उसको वहीं छोड़ करके और नीचे बोरे में जो संक्रीम रास्ता है मोरी टाइप का उसमें लेट करके वो अंदर वहां तक गए था और लोट करके भी आए तब तब हुद नाग वहां से चला गया वहां पता नहीं कहां चला गया अचरे जी अचरच अतिशे यहीं हैं दसमार्त को जां महां पते हैं उसकी बारें बताएंगे आपको पर यहां पर यहां पर आते हैं गवळाओं वाले पता है कि अब भी वहें उस मंदिट जावाज आती है और एक बावा लाल लगोट और हातर मुष्टिका लेकर के इस दरवाजे से निखलता है दरवाजा खुला होता तो तो निखल जाता है नहीं है तो दीवाल के ऊपर से चलांग भार करके कई वार हमें निखल पूर देखा है बात की दिन है बहुरे की उस पूल को छेर होते हैं इसलिए होते हैं कि रोशनी आरपार हो जाए तो उन्हें काए बंद क्यों करवा रहे हो उन्हें जवाब नहीं दिया पर कहते हैं उस मंदर के दिवार से एक मुस्लिम का परिवारे साथ उसने बताया कि यहां पर एक तुमारे नाग बाबा का मंदिर ह तब तो बात नहीं हुई जो दो दो रूपे के लिए महतास था आज भे गॉलियर चला गया आज उसके कई मकान है और लखपती लखपती बन गया है क्या राज था उसका क्या भे कोई संपती मां से ले गया था कुछ ऐसा ले गया था और अब जब वो जी चुको पांच लखी जगए दे था उसने बोली बढ़ाता गया पांच दस पंदरा करता गया इतनी मांग ली उसने मांग कि आज मंदिर के समाज बालों पर इतनी हिम्मत नहीं है सुननी एक बात और जभार जी से इसके पिछवाले साइड पूरुफ साइड में एक मुसल्मान का घर है उसकी दीवाल हमारी दीवाल एक है तो जो बहुरे साइड में जो दीवाल का उसकी जगे पड़ी हुई है वो रास्ता लोग ऐसा बताते हैं उसकी पीछे खंड़ पुपावगा चोड़ा खंड़ वो दूसरों का है ऐसा लोग बताते हैं वहां से वो रास्ता गया हुआ हुआ अच्छा उस मौबनन में बताया था कि जा मैं तो भईया तुमारे नाग वाली बाबा बेटे हुए है ऐसा उसने बताया इसमें तो बहुत बला मंजिर है तुमारा जब पता नहीं कहां कि तो यह कैसे मालन पुड़ा कि मिजे सब नहीं मालन पुड़ा किन्तो उसके बाद वो आदमी जोड़के चला गया और गवालिय जाकर के उसने अच्छे-च्छे मकान ले लिए तो कुष्यासा भी थमको आवा सो रहा है कि उनास्ता वहीं से गया है और उसको हो सकता है कुष्या को पैसा भी मिला हूँ ऐसा अनमाना के बल यह अनमार बद प्राचीन परतिवां में ऐसे दिखते रहते हैं दस मार्थ को यहां उपाद्याय श्री विहसंत सागर्जी के सानिद्धे में विराक्साइची शेना उनके सानिद्धिया महा मस्त का विशेक आयुजन किया है अगर आपको विश्वास करना हो एक बार दर्शन कीजिएगा आएगा गौलेर से बस सोला की उटर दूर है कुलेत गाओ सौंग नदी के पास सादर जैजनेंद्र